पुश्कर क्षेत्र में डिस्कॉम के छापे साथ जगहों से पकड़ी 40 लाग की बिजली चोरी डिस्कॉम के M.D.V.S. भाटी के नित्रत्तों में शुकरवार को पुश्कर के निकटवर्ती गाउं में चापमार करवाई करते हुए करिब 40 लाग की बिजली चोरी पकड़ी गई किसी को भनक नहीं लगे इसलिए करवाई को अल्द सुबह ही दिया गया अंजाम सुबह साड़े चार बजे से लेकर साड़े साथ बजे तक तीन गंटे चलती रही करवाई करवाई के बारे में जानकारी देते वे डिसकॉम M.D.V.S. भाटी ने बताया कि शुकरवार को कड़ेल, कानस और देवनगर में बिजली चोरी के साथ मामले पकड़े गए इन में से एक जगे ऐसी थी जहां खेत के कुवें पर दूसरी बार बिजली चोरी का मामला पकड़ा गया भाटी ने कहा कि ऐसे उपभोगताओं के खिलाब कोई रियायत नहीं बरती जाएगी और कड़ी से कड़ी कारवाई अमल में लाई जाएगी डिसकोम के एसी कोपाल चत्रुवेधी ने बताया कि चोरी करने बले उपभोगताओं का भार इमानदार उपभोगताओं पर न पड़े इसके लिए ऐसी कारवाईयां आगे भी लगातार जारी रहेगी सुरक्षा की द्रस्टी से डिसकोम के आतिरिक्त पुलिस अदिक्षक राजेंद्र सिंग निर्वान के नित्रतु में जापता रहा तेनाथ पुशकर डिसकोम के सायक अभियनता मोहन सिंग जादोन ने बताया कि चोरी के मामलों में पकड़े गए उपभोगताओं को साथ द नावरिया भी रहे मौजूद एक चौरी बने वे तो जब से कर रहा हुगा जब गर बनाया होगा वह क्या एगर अगरिकरघ कर ड़े तुक है पकड़ा तो पहले भी चोरी करता था यानि वह वह फिक्र है कि चोजी एक बार पहले भी उनको पकड़ा इन्होंने मोहन सिंग जी की टीम ने आज उसी को हमने पकड़ा और उसके ओपर पोई फलक नहीं पड़ता है ऐसे उगोपताओं को बिल्कुल भी रियायत नहीं देनी चीए ऐसे उगोपताओं को हमने कर दें हम सक्त कर सक्त कारवा करने के लिए तक एक जनताने अच्छा मेसेज जाए और विद्ध चोड़ी पर प्रभावी अंकुष लगाए यह लगातार अभ्यान चलाया रखा है जिससे प्रभावी कार्माई की जासके हैं तो चोरी कर रहे हैं उनका बाहर जो है इमांदरों पर नहीं पड़े और अच पर चोड़ी परकड़े का प्रयास आगे भी बराबर जरी रहे हैं तो